हेलो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। देखो, जो भी नीट का सीरियस एस्पायरेंट्स है वो ध्यान रखें कि आज हम लोग प्रोजेक्टाइल शुरू करने वाले हैं, ठीक है। पिछले क्लास में हमने रेक्टिलिनियर मोशन के वीडियो डाला था, तो आज जो हम प्रोजेक्टाइल करेंगे इसमें पहले जो 30 मिनट होगा, ठीक है, वो पूरा थ्योरी होगा, है ना। अब थ्योरी भी कैसा, उसमें से कुछ फॉर्मूला तो जानता होगा, लेकिन बहुत सारे ऐसे फॉर्मूला है जिसका डायरेक्ट यूज होगा क्वेश्चन बनाने में और तुम उसको नहीं जानते हो, ठीक है। तो मैं उसको डिराइव किया हूँ क्वेश्चंस बना करके, ताकि उसको मैं क्वेश्चंस पढ़ने के बाद तुरंत लगाऊं और आंसर पा जाए। और मैं गारंटी देता हूं कि आज थ्योरी मैं पढ़े पहले पढ़ाऊंगा 30 मिनट तक, और उसके बाद ढेर सारा क्वेश्चंस भी करवाऊंगा, ठीक है ना। तो ध्यान रखें, जितना भी क्वेश्चंस कराऊंगा, ये मेरा दावा है कि 20 से 30 सेकेंड से ज़्यादा एक भी क्वेश्चंस में नहीं लगेगा। कब? जब वो तो पूरा 30 मिनट का थ्योरी अच्छे से लिख लिया है, बढ़िया से लिख लेना, नोट्स बना लेना और एक बार उसको पढ़ लेना। मैं गारंटी देता हूं कि प्रोजेक्टाइल का आज के बाद कोई भी क्वेश्चन तुम्हें आएगा 20 टू 30 सेकेंड्स में you can solve. JEE mains का भी तुम क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, नीट का तो कोई बात ही नहीं है, ठीक है। तो आराम से इस वीडियो को पहले देखना। और एक और इंपॉर्टेंट हमें नोटिस देना था कि देखो अभी जो है एचआरडी मिनिस्टर क्या है, सारे लोगों से ये मांगे हैं कि भाई भेजिए कि सिलेबस को शॉर्ट किया जाए कि नहीं। अब 26 जुलाई का पेपर है यार, और ये अभी मांगा जा रहा है, तो हो सकता है कि डायलमा में हो रहे है ना, तो डेट एक्सटेंड भी हो सकता है। लेकिन आपको टेंशन लेना है, आप जो है 26 जुलाई के लिए ही आप प्रिपरेशन करो, ठीक है। आप सोचो कि 26 जुलाई को ही पेपर होने वाला है, ठीक है ना। लेकिन मैक्सिमम जो है आज के जो है न्यूज़पेपर में भी आ गया है कि सितंबर अक्टूबर भी जा सकता है। तो अगर गया तो हम लोग के पास बहुत अच्छा समय रहेगा, तो डिटेल्स में पढ़ लेंगे, ठीक है। और नहीं तो एक दो दिन में क्लियर हो जाएगा। तो हम लोग 30 दिन के लिए अभी पढ़ रहे हैं, अगर समय मिला तो डिटेल्स में भी पढ़ लेंगे, तो और अच्छे से पूरा कवर करेंगे सिलेबस को। और अभी हमारा क्या टारगेट है, मेन मेन टॉपिक। तो अभी मैं ये क्यों पढ़ा रहा हूँ, ताकि इसका यूज होगा। तो न्यूटन्स लॉ तक जो है पूरा चलेगा सिस्टमेटिक, जैसे पहले चलता था। और न्यूटन्स लॉ के बाद वही टॉपिक पढ़ाऊंगा जिसका वेटेज बहुत ज़्यादा है और जो कम जगह पढ़ाया जाता है या उतना अच्छा से बच्चा को कॉन्फिडेंस नहीं होता है, ठीक है। तो चलो हम लोग आज प्रोजेक्टाइल शुरू कर रहे हैं। तो अगर मैं प्रोजेक्टाइल की बात करूं तो सपोज करो कि टू डी मोशन होता है, ठीक है। तो ये हमारा एक्स मान लेते हैं, इसको मान लेते हैं वाई, और यही हमारा वेलोसिटी है, है ना। थोड़ा सा क्या करेंगे हम लोग, 10 मिनट रिकैप्चुलेट कर लेंगे और फिर इससे क्वेश्चंस हम लोग बनाएंगे, ठीक है। तो देखो तो यही प्रोजेक्टाइल है, तो अगर यहाँ पर वेलोसिटी हमारा u है और ये एंगल कितना है, थीटा है, तो इधर क्या होता था, you x लिखते थे, कितना लिखते थे, u cos theta, और इधर क्या लिखते थे, यू वाई लिखते थे, यानी कितना, u sine theta, ठीक है ना। अगर मैं बोलूँ यहाँ पे अगर ग्राउंड से यहाँ ऐसे आकर के यहाँ पे गिरता है तो ये भी वेलोसिटी u ही होगा, और अगर ये एंगल थीटा है तो ये भी थीटा ही रहेगा, यानी यहाँ भी दो कंपोनेंट होगा, इधर होगा u sine theta और इधर होगा u cos theta, यानी कि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में जो वेलोसिटी होता है वो सेम होता है, ये आपको पता है, और वर्टिकल में वेलोसिटी घटेगा। और यहाँ पे अगर आप चले आएंगे तो ये जो है हमारा, अगर ये इसको ए बोल दे, इसको बी बोल दे, इसको पी बोल देते, पीक पॉइंट है, तो यही मेरा जो है एच मैक्स होता है, मैक्सिमम। और यहाँ पे जो रेंज होता है वो आर बाई टू होता है, है ना। और ये जो हमारा है ये टोटल ए से बी, यही हमारा रेंज आर है, ठीक है। अब इसमें तुम्हें क्या-क्या जानने की जरूरत है, तो सबसे पहले तुम क्या जानते हो, तुम ये जानते हो बच्चे कि इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी के बारे में आप लोग जानते होंगे, है ना। इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी यानी कि ये जो हम प्रोजेक्टाइल फेंकते हैं इस कर्व का इक्वेशन, इस कर्व का इक्वेशन कितना होता है, y is equal to x tan theta minus g x square upon two u square cos square theta. लेकिन अब क्या है कि नीट या जेई में जो क्वेश्चंस आता है वो थोड़ा सा चालाक हो गया है। चालाक इन द सेंस कि अब यहां से डायरेक्ट क्वेश्चंस नहीं आएगा। तो इसमें कितने चीजें हैं, एक्स, फिर यू, फिर थीटा और फिर वाई। इसको और अगर आगे आप मॉडिफाई करोगे तो इसको लिख सकते हो y is equal to x tan theta, ये पूरे में कॉमन आ जाता है। अभी चूंकि हम लोग शॉर्ट में पढ़ रहे हैं इसलिए इसको ज़्यादा डेरिवेशन करने की जरूरत नहीं है। I into one minus x upon R इसको लिख सकते हैं। आर क्या है, रेंज है। आर क्या है बाबू, रेंज है, ठीक है। तो हमें ये सबसे ज्यादा यूज होता है फॉर्मूला, कौन सा, ये वाला, यानी कि जब मुझे एक्स वाई दिया रहे, एक्स दिया रहे, रेंज दिया रहे, है ना, और थीटा रहे, तो हम आराम से इसको ऐसे सोल्व कर सकते हैं, ठीक है। एक इसको और हम फर्दर आपको जो हमने क्या कर सकते हैं, क्लासीफाई कर सकते हैं। क्या चीज कर सकते हैं उसको हम लोग इसका अभी और एक यहाँ पे फॉर्मूला लिखने वाले हैं, लेकिन इसके पहले हम इधर देख लेते हैं, ठीक है। तो क्या क्या और इसमें जानते हो तुम लोग बताओ तो। इसके ये तो हो गया भाई कि इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी, ठीक है, ये तो ये फॉर्मूला आप जानते होंगे, ये भी आप जानते होंगे, है ना, कि रेंज के टर्म्स में। अब अगर मैं टाइम ऑफ फ्लाइट की बात करूं तो टाइम ऑफ फ्लाइट क्या जानते हो तुम लोग, है ना, टू you sine theta और अपॉन जी, ये जानते हो ना। अब यहां पर मैं क्या कर रहा हूं कि इसको एक और तरीके से लिख रहा हूं, you sine theta दिख रहा है तुमको, तो मैं you sine theta को यू वाई लिखता हूं, तो जगह टू इंटू यू वाई और अपॉन जी, ये ध्यान रखना, ये ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। ये तो हमें याद रहता है टू you sine theta, लेकिन ये यू वाई हमें नहीं याद रहता है। उसी तरीके से अगर हम मैक्सिमम हाइट की बात करें तो क्या होता है हमारा maximum height, U square sine square theta और अपॉन टू जी लिखते हैं, है ना। फिर से देखो you sine theta का होल स्क्वायर है तो you sine theta की जगह पर लिखते हैं यू वाई का whole square upon two G, ठीक है। अब लोग सर ये तो हमें पता है, ये भी पता है, तो क्यों बता रहे हो? मैं इसलिए बता रहा हूं कि तुम इसका एप्लीकेशंस कैसे करोगे, तो देख लेना ध्यान से, है ना। यानी ये हमें कब काम आएगा ये मैं बताना चाहूंगा, है ना। तो अभी थोड़ा सा वेट करो, मैं बोला ना कि आज का सेशन बहुत इंटरेस्टिंग होगा और बहुत नया नया चीज सीखोगे, मजा मतलब आने वाला है, ठीक है ना। क्या यहाँ पे और एक चीज बताओ मेरे को, रेंज की आप बात करते हो, है ना। तो रेंज के लिए क्या करते हो बच्चे, आप आराम से देखो, तो टू you है ना, या फिर U square sine two theta और अपॉन क्या लिखते हो, जी लिखते हो, लिखते हो कि नहीं लिखते हो? क्या इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं, टू, फिर से समझना, you square और यहां पे sine theta into cos theta और अपॉन जी। हमने क्या किया बच्चे, इस साइन टू थीटा को लिखा two sine theta into cos theta group में और you square ऐसे रहने दिया। इससे फायदा क्या हुआ, इससे फायदा हुआ टू यहाँ रह गया और एक यू इसके साथ you sine theta और एक यू यहां से इसके साथ you cos theta, तो you sine theta को क्या लिखते हैं you Y, और you cos theta को क्या लिखेंगे you x, तो हो जाएगा U x into U Y और अपॉन जी। ये किसका फॉर्मूला है, आर का फॉर्मूला है। किसका फॉर्मूला है, आर का फॉर्मूला है। याद रहेगा तुम लोगों को, ऑब्वियसली याद रहना भी चाहिए, ठीक है ना। अब देखो यहां पे मैं तुमको बताता हूं क्या यूज तू करेगा। अब मान ले कि ये यू वाई वाला, यू वाई वाला या you x वाला फॉर्मूला कब हम यूज करेंगे, है ना। यानी जब हमें थीटा नहीं दिया रहे, यानी कि जब वेलोसिटी, यानी कि if you ऐसे दिया रहे U X I plus U Y J, मतलब जब हमारा प्रोजेक्शन का वेलोसिटी वेक्टर के रूप में रहे, फिर से सुनना, जब हमारा प्रोजेक्शन का वेलोसिटी ऐसा रहे कि यू दिया रहे कितना two I plus three J, ऐसा भी लिखा रहता है ना कि बहुत सारे क्वेश्चंस में आजकल का जो ट्रेंड चल रहा है कि अगर किसी ऑब्जेक्ट को क्या भाई कि u is equal to two I plus three G से फेंका गया है और तब अगर मुझे कुछ वैल्यू निकालना रहे तो वहां पे अगर ये फॉर्मूला यूज करोगे तो हमें थीटा निकालना पड़ेगा।
तो क्वेश्चन लंबा हो जाएगा। तो अगर शॉर्ट में बनाना है तो क्या करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, बहुत ही आसान है। हम यहाँ पे जब पता है मेरे को कि यू एक्स की जो वैल्यू है टू हो जाएगी और यू वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, थ्री हो जाएगी, और डायरेक्ट हम यहाँ पे u x u y put कर सकते हैं, यू वाई पुट कर सकते हैं इसमें, है ना, यहाँ पे यू वाई पुट कर सकते हैं, तो टाइम ऑफ फ्लाइट निकाल सकते हैं, मैक्सिमम हाइट निकाल सकते हैं, फिर रेंज निकाल सकते हैं, ठीक है। यानी कि हम लोग अभी देखने वाले हैं, ठीक है ना। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि यू एक्स यू वाई का जो फॉर्मूला हम लोग यूज करते हैं, कब यूज करते हैं, जब हमारा प्रोजेक्शन वेलोसिटी इस फॉर्म में रहे, यानी कि इन फॉर्म ऑफ वेक्टर्स अगर रहे, तब हम लोग ये फॉर्मूला यूज करते हैं, ठीक है। चलो यहां से तो कोई दिक्कत नहीं है, तो आराम से फॉर्मूला भी इजी है, है ना, ये भी इजी है। लेकिन आगे मेरा जो प्लानिंग है उसका क्या हमारा रोल है, है ना, उसको हम कैसे मॉडिफाई करने वाले हैं। तो देखो ध्यान से, अगर मैं तुमको बोलूं कि हमारा हाइट यानी एच मैक्स का जो फॉर्मूला है वो है u square sine square theta by two g है, और रेंज का जो फॉर्मूला है वो है two u square sine theta into cos theta by g, है ना। तो अगर मैं इस, इन दोनों को भागा दे दूं, यानी कि क्या लिख दूं, एच और अपॉन आर को अगर मैं बात करूं तो क्या लिख सकता हूं, यानी कि हाइट मैक्सिमम और रेंज का जो रेशियो होता है ये क्या है, ये समझना होगा, ठीक है ना। तो इस केस के लिए हम क्या करते हैं कि यहां पे हम हाइट का फॉर्मूला लिखते हैं। तो क्या लिखते हैं, u square sine square theta और अपॉन टू जी, इसको डिवाइड करेंगे कितना से, रेंज से, यानी कि two u square sine theta into cos theta और अपॉन जी से, ठीक है। तो इसको अगर सिंप्लीफाई करें तो क्या ले सकते हैं हम लोग, यू स्क्वायर से यू स्क्वायर गया, ये एक साइन से एक साइन गया, और ये जी से ये जी गया, ठीक है ना। तो ऊपर क्या बचा, साइन थीटा और अपॉन में टू इंटू, ये तो ऊपर वन हो गया, नीचे क्या आया टू इंटू कॉस थीटा, तो one upon two cos theta. तो देखो तो यहां से क्या आ रहा है, h by r is equal to sine by cos क्या आता है, tan theta, तो tan theta और अपॉन फोर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो यानी कि हमारा जो फॉर्मूला आ गया बाबू, ये ध्यान रखना है ना कि tan theta is equal to कितना आ गया बताओ मेरे को, तो tan theta जो तुम्हारा, इसीलिए यहां से, यहां से आ जाता हूं मैं, tan theta जो निकल करके आया, tan theta जो निकल करके आया वो आया फोर एच और अपॉन आर. ये याद रहेगा कि नहीं, याद रहना चाहिए क्या कि यानी जिस एंगल से फेंका जाता है अगर उसका हम tan निकालें तो वो tan theta four h upon r के इक्वल होता है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो अगर मैं यहां पे इसको मैं फॉर्मूला को चेंज करना चाहूं, जो कि बहुत यूज होता है, ठीक है, तो मैं लिख सकता हूं y is equal to x into tan theta, क्या लिखूंगा, फोर एच और अपॉन आर, सही है, लिख सकता हूं, और into one minus x upon r, ठीक है। यानी कि ये जो फॉर्मूला हो गया ये कब हो गया बच्चे, बताओ मेरे को तुम, जब हमारा हाइट दिया रहे, रेंज दिया रहे और एक्स और वाई दिया रहे, यानी थीटा का कोई यूज ही नहीं है, है ना। यानी जब हमें थीटा नहीं यूज करना हो, ठीक है, तो जब हमारा हाइट दिया रहे, रेंज दिया रहे, मान लो कोई कोऑर्डिनेट दे दिया है आपका, ठीक है, तो हाइट अगर रेंज रहेगा तो एक्स और वाई में हम रिलेशन क्या कर सकते हैं, इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। समझ में आ रहा है बात? अच्छा चलो यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है, है ना, ये तो भाई बहुत आसान है। और इसका क्या फॉर्मूला बना सकता है तू, तो इसका और फॉर्मूला बना सकता है, क्या बना सकता है, जो देखो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं बच्चे कि y is equal to, जितना मैं बता रहा हूं फॉर्मूला सब यूज होता है ना, याद रख लेना, x tan theta into one minus x रहने दो और अपॉन r के जगह पर क्या लिख लो, टू यू एक्स यू वाई और अपॉन जी है ना, तो जी ऊपर भेज दोगे तो जी हो जाएगा, है ना। ये फॉर्मूला भी याद रख लेना, कौन सा, y is equal to x tan theta into one minus x g by two u x u y. ये भी हमारा क्या है, ट्रेजेक्ट्री का इक्वेशन है। तो ट्रेजेक्ट्री का इक्वेशन क्या को बताया मैं, चार इक्वेशन बताया। एक तो जो सबको पता है क्या, x tan theta minus two u square, sorry g x square by two u square cos square theta. दूसरा y is equal to x tan theta into one minus x by r, इसी को हम tan थीटा की जगह पर फोर एच बाई आर लिख दिए, तो क्या हो गया, x is equal to y is equal to x into four h by r into one minus x by r. और यहाँ पे क्या किए हम, सिर्फ रेंज को बदल दिए, किसमें, वेलोसिटी में, यानी कि जब रेंज नहीं रहे वेलोसिटी रहे और तब हमें एक्स वाई में रिलेशन निकालना हो तो y is equal to x tan theta into one minus x into g upon two u x u y, है ना, ये भी आपको पता होना चाहिए। क्लियर है? चलिए बहुत अच्छी बात है। अब यहां पर मैं तुमको जो बता रहा हूं उसको समझना, ठीक है। तो अगर मैं यहां पे बात करूं, इसको मैं मिटाता हूं और मैं आगे इसको और आगे बढ़ाता हूं, ठीक है। देखो मैं जितना भी, भी फॉर्मूला बताया हूं ना, सब तुमको ध्यान रहना चाहिए, बहुत आसानी से क्वेश्चन फटफट बनने वाला है, ठीक है। अब इसमें मैं और क्या बताने वाला हूं, अब देख तुम लोग को सबको पता है कि for maximum range मैक्सिमम रेंज की अगर बात करें तो थीटा कितना होता है, 45 डिग्री होता है। तो इसीलिए क्या हो जाएगा यहाँ पे अगर 45 रख देगा तो, तो फोर एच आर किसके बराबर हो जाएगा, फोर इंटू एच के बराबर, यानी कि रेंज जो होगा वो फोर टाइम्स किसके होगा, हाइट के होगा। और आर मैक्स की जो वैल्यू होगी वो कितना होगा भाई, तो टू, देखो यहाँ ध्यान से, तो यू स्क्वायर और अपॉन टू जी के बराबर होगा, क्योंकि साइन टू थीटा वन हो जाएगा तो U square by two G आ जाएगा। और यहाँ पे एच मैक्स जो आएगा किसके लिए, थीटा 45 डिग्री के लिए क्या आएगा, यू स्क्वायर साइन कितना है, साइन स्क्वायर थीटा है ना, तो कितना आने वाला है बताओ मेरे को, यानी कि रेंज जो आने वाला है इसका कितना आने वाला है, यानी हाइट जो है ये रेंज का चार गुना होता है, इसको चार से भागा देगा तो क्या हो जाएगा, U square upon eight G आ जाएगा, आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, तो यानी कि एच मैक्स कितना हो जाएगा, तो U square by eight G हो जाएगा। क्यों, क्योंकि हाइट जो हो जाएगा वो रेंज का फोर टाइम्स हो जाएगा, यानी वन बाई फोर टाइम्स हो जाएगा, ठीक है ना, not four times, one by four times हो जाएगा, ठीक है। तो यानी कि जब हमारा थीटा 45 डिग्री हो तो रेंज जो है वो फोर एच के बराबर होता है, आर मैक्स जो है वो U square by two G के बराबर होता है, और एच मैक्स जो है वो U square by eight G होता है, यानी कि मैक्सिमम केस के लिए, ठीक है, यानी मैक्सिमम रेंज के लिए। ओके, चलिए, तो इतना तक तो आप सीख गए होंगे, यानी ये फॉर्मूला सब आपको लिख लेना है, नोट्स बना लेना है, ठीक है। मैं बताने वाला हूं सारे फॉर्मूला का, ठीक है ना, कि कैसे आप यूज करोगे इसका, ठीक है, क्योंकि बहुत ही नया नया चीज का फॉर्मूला तुमको मिलेगा। अच्छा, अब इसमें मैं क्या सिखाने वाला हूं, जो देखो, ये जो मैं फॉर्मूला बना रहा हूं ना, एक्चुअली में क्वेश्चन जो आया हुआ है अभी तक उसके हिसाब से ये फॉर्मूला बनाया हुआ है, ठीक है ना, यानी इससे ज्यादा वेरिएशंस के आपके क्वेश्चंस नहीं आने के संभावना है, ठीक है। और अगर ये आपको पता है तो आप इजीली जो है सोल्व कर सकते हो। हाँ, तो चलिए और चलते हैं आगे और देखिए, अगर मान लिया जाए कि ये हमारा प्रोजेक्टाइल है ऐसे, ठीक है ना, और ये हमारा अगर यू है, सॉरी ये अगर यू है तो और ये थीटा होगा। अब मेरे बच्चे ये बताओ कि तुम चाहते हो कि किसी भी समय पे, यानी कि क्वेश्चंस में रहता है कि आफ्टर इतना टाइम के बाद या इतना या, यहाँ पे, यानी कब किस समय के बाद एंगल जो है इतना डिग्री हो जाएगा। मान लो थीटा से फेंका, 60 डिग्री से फेंका, अब बोलेगा कितना समय के बाद जो है 30 डिग्री हो जाएगा इंक्लिनेशन, कितना समय के बाद 45 डिग्री हो जाएगा इंक्लिनेशन, है ना। तो तुम लोग को पता है कि अगर यहां से मान लो यहां पे आ गया तो ऐसे वेलोसिटी होगा ये, और यही मेरा जो है एंगल क्या होगा, अल्फा होगा। तो इस पॉइंट पे हमें निकालना है कि ये अल्फा की वैल्यू कितनी है। तो फिर से देखो यही हमारा we dash है, ये तो हमारा, यही हमारा हो जाएगा, है ना। तो ये तो यू एक्स हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, वी डैश वाई हो जाएगा। तो यू एक्स तो सेम रहता है, तो यहाँ पे यू एक्स क्या लिखेगा इधर की तरफ, यू कॉस थीटा, और ऊपर की तरफ क्या लिखेगा, यू साइन थीटा, है ना। कोई दिक्कत नहीं। मान लो यहां से यहां तक समय टी लगा, तो हमें यू एक्स तो सेम है, हमें तो यहां लिख सकता तू कि tan alpha is equal to V dash Y और अपॉन यू एक्स, और वी डैश वाई को क्या लिख सकता है तू, U sine theta minus G T और अपॉन में यू कॉस थीटा। ये हो गया किसके बराबर, टेन अल्फा के बराबर हो गया, है ना। हो गया कि नहीं हो गया टेन अल्फा, यानी कि inclination at any time T, कहां से, हॉरिजॉन्टल से। इसको ऐसे भी लिख सकता है तू tan alpha is equal to इसके जगह पर U Y minus G T और अपॉन यू एक्स, ठीक है, समझ में आ रही बात। तो ये भी तुम ऐसे करके क्या कर सकते हो, लिख सकते हो, है ना। अच्छा, अब तुमसे पूछता है कोई कि अगर इफ पार्टिकल जो है is at maximum height, particle कहाँ हो बच्चे, मैक्सिमम हाइट पे हो, यानी यहां पे हो, और तब एंगल बताओ कितना होगा, है ना। यानी कि जब पार्टिकल मैक्सिमम हाइट पे हो उस वक्त एंगल क्या होगा, यानी कि ये वाला एंगल, ये है हमारा फाई, तो tan फाई जो होगा वो क्या होगा, एच मैक्स और अपॉन ये रेंज कितना हो जाएगा, आर बाई टू, तो क्या लिख सकते हैं, टू एच और अपॉन आर लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। तो ये हमारा tan फाई लिख सकता है, तो कितना, tan phi is equal to two H upon R, कहां पे, एट मैक्सिमम हाइट, है ना। अब तुम जो है यहां पे चाहो तो एच का फॉर्मूला आर का फॉर्मूला लगा करके और आप वैल्यू निकाल सकते हो, ठीक है। लेकिन हम जो है कि उतना नहीं कर सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर आपका मैक्सिमम हाइट है और अगर आपको क्या निकालना है कि एंगल निकालना है कि भाई यहां से जहां से फेंके थे तो प्रोजेक्शन पॉइंट से कितना होगा, तब आप उसको क्या लिख सकते हो, तो भाई टेन फाइव लिख सकते हो और यहां से डायरेक्ट इसको मिला सकते हो। तो ये हाइट एच होगा और ये हाइट आर बाई टू होगा और आराम से ये फॉर्मूला आप लिख सकते हो, ठीक है ना। चलिए क्लियर है। अब इसमें एक और कॉन्सेप्ट क्या आता है कि जब हमारा कोई भी पार्टिकल को दो अलग-अलग एंगल पे फेंकते हैं सेम वेलोसिटी से और रेंज क्या होता है, सेम होता है, तो उसके लिए क्या कहानी है, है ना, उसको भी हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। चलो चलो, यानी कि इफ एनी पार्टिकल, है ना, is thrown with different angle with same velocity, है ना, and having same range. Clear है? यानी क्या किया हम, बताओ मेरे को, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये टॉपिक, है ना। तो अगर मैं यहाँ से फेंकूं, एक ऐसे फेंका और एक ऐसे फेंका, यानी ये भी यू से फेंका, ये भी यू से फेंका, ये एंगल जो है थीटा वन है और ये जो एंगल है वो थीटा टू है। क्लियर है? तो क्या होगा देखो जरा बताओ मेरे को, तो ये इसका प्रोजेक्टाइल होगा और ये इसका प्रोजेक्टाइल होगा, और दोनों का रेंज क्या है, सेम है। फिर से समझो, तो एंगल दोनों का क्या है, थीटा वन है, थीटा टू है, यानी कि प्रोजेक्शन का एंगल अलग-अलग है, लेकिन वेलोसिटी दोनों का क्या है, सेम है, और रेंज भी दोनों का क्या है, सेम है। तो याद रखिएगा यहाँ पे थीटा को और प्लस थीटा टू को कितना होना पड़ेगा, 90 डिग्री होना पड़ेगा। अगर दो अलग-अलग प्रोजेक्शन है और दोनों का वेलोसिटी अगर सेम है और रेंज भी अगर सेम है तो दोनों का एंगल क्या होना पड़ेगा, 90 डिग्री होना पड़ेगा। क्लियर है? तो आप ये चीज याद रख लीजिएगा, यानी कि थीटा वन को लिख सकते हैं आप 90 माइनस थीटा टू। तो अगर मैं बोलूँ इफ थीटा टू बराबर थीटा है तो थीटा जो है मतलब कि वन जो होगा वो 90 माइनस थीटा होगा, यानी अगर एक एंगल थीटा होगा तो दूसरा एंगल 90 माइनस थीटा होगा। अब देखो मान लो कि इसको यहां पहुंचने में टी वन समय लगा और इसको टी टू लगा, तो बोल रहा है क्या कि इफ यहां पे if T one and T two is the time of flight, तो टी वन को क्या लिख सकता है तू, बताओ मेरे को, तो two into U sine theta और अपॉन जी लिखेगा। तो टी टू को क्या लिखेगा, तो टी टू को लिखना पड़ेगा टू you साइन, अगर एक थीटा हो गया तो दूसरा क्या होना चाहिए, नाइन्टी माइनस थीटा, तो साइन नाइन्टी माइनस थीटा लिखेगा और अपॉन में क्या लिखेगा, जी, यानी इसको लिख सकता है तू टू you cos theta और अपॉन जी लिख सकता है कि नहीं लिख सकता है। तो ये ध्यान रखेंगे। तो इसीलिए अगर मैं दोनों को मल्टीप्लाई कर दूं तो T one into T two जो होगा वो टू आर अपॉन जी के बराबर होगा। याद रहेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन है। क्या रिलेशन है दोनों का रिलेशन बताओ मेरे को, क्या है रिलेशन जल्दी बताओ कि टी वन और टी टू जो है वो किसके बराबर है, टू आर अपॉन जी के बराबर है। क्लियर है? उसी तरह से अगर मैं हाइट की बात करूं तो मान लीजिए हाइट एच वन है, आइए तो एच वन बराबर क्या लिखेगा, तो U square sine square theta और अपॉन टू जी, और एच टू को क्या लिखेगा, तो यू स्क्वायर और साइन स्क्वायर और यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक एंगल तो थीटा हो गया, दूसरा क्या हो जाएगा 90 माइनस थीटा और अपॉन में टू जी। तो देखो इसको क्या लिख सकता है तू, इसको लिख सकता है तू u square cos square theta और अपॉन टू जी। अब देखो दोनों को जोड़ दो, तो अगर एच वन और प्लस एच टू बोल दूं तो क्या हो जाएगा, u square sine square theta by two g और plus u square cos square theta by two g. तो यहाँ से u square by two g common आ गया, और इसमें क्या बचा साइन स्क्वायर थीटा और प्लस इसमें क्या बचा कॉस स्क्वायर थीटा, और ये दोनों वन हो जाएगा ना, तो कितना आ जाएगा H one plus H two is equal to कितना u square upon two g. याद रहेगा, यानी कि दोनों का जो मैक्सिमम हाइट का जो सम होगा वो आया हुआ क्वेश्चन है, मैं बोलो डायरेक्ट आया हुआ क्वेश्चन है, क्या हो जाएगा u square upon two g हो जाएगा। अगर इन दोनों का रेशियो तो निकालना चाहता है, ठीक है, अगर मैं बात करूं H one upon H two का रेशियो अगर निकालना चाहता है तो u square sine square theta by two g, तो साइन स्क्वायर बटे कॉस स्क्वायर हो जाएगा, तो कितने के बराबर हो जाएगा टेन स्क्वायर थीटा के बराबर हो जाएगा। समझ में आ रहा है बात? अगर हम बात कर रहे हैं कि दो अलग अलग प्रोजेक्शन का एंगल हो लेकिन दोनों का वेलोसिटी सेम हो और रेंज भी सेम हो, ठीक है, तो टाइम ऑफ फ्लाइट जो दोनों का प्रोडक्ट होगा वो टू आर यानी कि two into range by g होगा, और जो दोनों का हाइट का जो सम होगा वो u square by two g होगा, और दोनों का जो हाइट का जो रेशियो होगा वो टेन स्क्वायर थीटा के इक्वल होगा। क्लियर है? ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, यानी बहुत बार बार आ चुका है ये, है ना, तो ये आपको ध्यान रखने की जरूरत है। क्लियर है? चलिए बहुत अच्छी बात है। हम लोग क्वेश्चंस भी करेंगे, है ना, लेकिन मैं चाह रहा हूं कभी थ्योरी में कंप्लीट ही कर दूं इसका, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। तो उसके बाद हम लोग उसको क्वेश्चंस भी करेंगे। बहुत आसान आसान क्वेश्चंस आएगा, क्वेश्चंस देखना ना चुटकी में सोल्व हो जाएगा, मतलब लगेगा ही नहीं कि हाँ क्वेश्चंस भी है कुछ, ठीक है ना। हम लोगों को इंक्लाइंड प्लेन नहीं पढ़ना, देख लो ध्यान से, इंक्लाइंड प्लेन पे प्रोजेक्टाइल मत पढ़ना नीट वाले, है ना, कोई फायदा नहीं है, ठीक है, आपको बेकार को जो है उसमें टाइम बर्बाद करोगे आप। हाँ चलिए एक और काम कर लीजिए, थोड़ा सा जानकारी ले लीजिए, किसके लिए, हॉरिजॉन्टल के लिए।
हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल के लिए। तो कुछ नहीं करना है, ये मान लो कि बिल्डिंग है एच से, यहाँ से किसी को ऐसे फेंका यू से, तो ये ऐसे आएगा, यहाँ पे गिर जाएगा, है ना। तो यहाँ से अगर इसे आके गिरता है तो ये मान लो कि अगर भी है तो इधर हो जाएगा we x, और इधर क्या हो जाएगा वी वाई, और यहाँ पे इधर की तरफ क्या होगा वी वाई की वैल्यू, यू वाई कितना होगा, जीरो होगा, सिर्फ एक्स डायरेक्शन में होगा। तो तुमको पता है कि एक्स के डायरेक्शन में वेलोसिटी में कोई चेंज नहीं होगा, और यहाँ पे डाउनवर्ड में यहाँ पे जीरो है तो नीचे आने में यहाँ पे घटेगा, ये रेंज है, है ना। तो क्या लिख सकते हैं तू, टाइम यहाँ पे क्या होता है, टाइम ऑफ फ्लाइट, है ना, तो under root two H upon G के बराबर होता है, ठीक है ना। रेंज क्या होता है, रेंज तो यू इस डायरेक्शन में कितना है, यू है ना, तो यू आई इंटू टी होता है, तो यू रहने दो और यहाँ पे लिख दो कितना, under root two H upon G, ये हो गया रेंज। क्लियर है। अच्छा, वेलोसिटी अगर लिखना है तुमके, ये वेलोसिटी अगर लिखना है तो यू तो सेम है, v तो वी वाई क्या हो जाएगा, तो U Y plus G T, तो कितना हो जाएगा, जीरो प्लस जी टी हो जाएगा वी वाई। तो वी वाई की वैल्यू क्या ले सकता है, जी आई इंटू टी की जगह पर under root two H by G, है ना, under root two H by G लिख सकता है। समझ में आ रहा है बात को, है ना। तो अगर चाहे तो यहाँ पे under root two G H भी लिख सकता है तू वी वाई के जगह पर, जो कि होता भी, अगर यहाँ से गिराएंगे तो कितना हो जाएगा वेलोसिटी, नीचे हाइट एच आने के बाद under root two G H हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा। तो इसलिए यहाँ पर अगर v की वैल्यू लिखना हो तो v is equal to हम लोग लिख सकते हैं you x आई, और यहाँ पे नीचे की तरफ है तो माइनस वी वाई जे, यानी कहने का मतलब कि हॉरिजॉन्टल में कितना वेलोसिटी है यू, तो सेम रह जाएगा यहाँ तक, तो यू आई माइनस we वाला कितना हो जाएगा under root two G H J, ये हो गया v की वैल्यू। तो v का मैग्नीट्यूड अगर बात करें तो कितना हो जाएगा under root U square plus इसका स्क्वायर करेंगे तो टू जी एच, या ऐसे भी लिख सकता है तू you square plus इसका देखो क्या है वी वाई बराबर जी टी है ना, तो जी स्क्वायर टी स्क्वायर, ये भी लिख सकता है क्या v का मैग्नीट्यूड। तो ये लिख दो या ये लिख दो, कहाँ पे, यहाँ पे वेलोसिटी वेक्टर के फॉर्म में ये लिखा हुआ है और मैग्नीट्यूड इसका ये है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ये कौन सा था, हॉरिजॉन्टल था। अगर तुम चाहे इसका लिख सकता है क्या चीज, इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी लिख सकता है, तो इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी, तो u की वैल्यू कितनी है, जीरो है ना, तो सॉरी थीटा की वैल्यू कितनी है, जीरो है ना, तो यानी कि y is equal to x tan theta, तो x, x into tan theta minus g x square by two u square cos square theta, और यहाँ पर थीटा की वैल्यू कितना है, जीरो। क्यों? क्योंकि हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन है और हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन में x के पैरेलल फेंके हैं तो थीटा का वैल्यू क्या है, जीरो है, तो ये जीरो और यहाँ पे वन हो जाएगा, तो क्या बचेगा y is equal to जी एक्स स्क्वायर और अपॉन में टू यू स्क्वायर, क्या आ जाएगा? जी एक्स स्क्वायर बटे में टू यू स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि यू ही हम लोग, सॉरी यू ही होगा ना, देख लो ध्यान से, यू ही रहना चाहिए। हाँ, हाँ। अब देखो एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट क्या है वो समझ लो, ठीक है ना। यानी कि percentage change in H and R, यानी कि अगर हाइट में चेंज होगा तो रेंज में कितना चेंज होगा, या रेंज में चेंज होगा तो हाइट में कितना चेंज होगा, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। तो मैं जानता हूं क्या, चूंकि we know, क्या जानता है तो लोग कि tan थीटा याद रहेगा तुमको क्या होता है, फोर एच अपॉन आर, और थीटा क्या है यहाँ पे, कांस्टेंट है, ठीक है ना। तो इसको ऐसे लिख सकता है तो क्या कि आर जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्या है, एच है कि नहीं, बता मेरे को। अगर थीटा कांस्टेंट है तो आर किसके प्रोपोर्शनल है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। तो क्या लिख सकता तू, D R equal to D H, तो यानी कि डी आर और upon R must be equal to D H upon H, ठीक है ना, समझ में आ रहा है बात। तो यानी कि percentage change in range जो होगा वो इक्वल होगा, एग्जैक्टली सेम होगा परसेंटेज चेंज इन एच। ये बाबू आया हुआ क्वेश्चन है कि इसको और भी तरीके से हम एक्सप्लेन कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? एच का फॉर्मूला होता है U square sine square theta by two g, और आर का फॉर्मूला होता है U square sine two theta upon g. देखिए ये कांस्टेंट, ये कांस्टेंट, ये कांस्टेंट, ये कांस्टेंट, तो यहाँ पे एच किसके प्रोपोर्शनल? यू स्क्वायर के, और आर भी किसके प्रोपोर्शनल? यू स्क्वायर के, और दोनों को हम सेम वेलोसिटी से फेंके हैं। तो बोल रहा है क्या कि भाई अगर रेंज में चेंज हो जाए पाँच परसेंट का तो हाइट में कितना का चेंज होगा, समझ में आया बात को? या अगर हाइट में चेंज हो गया दस परसेंट का तो रेंज में कितना का चेंज होगा, तो दोनों का प्रोपोर्शनलिटी सेम है, इसलिए परसेंटेज चेंज इन आर जो होगा इक्वल होगा percentage change in height. Clear है? तो आप इधर से चलो या इधर से चलो, ठीक है, दोनों बात क्या है, इक्वल है, है कि नहीं है? अब देखो अभी तक तुमको मैं क्या पढ़ाया, शॉर्ट फॉर्मूला, ये सब आप याद रखेंगे, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि अब जो मैं क्वेश्चंस कराऊंगा तो एकदम चुटकी बजाते ही क्वेश्चन सोल्व होगा। क्लियर है? तो चलो हम लोग क्वेश्चंस को अब देखते हैं वन बाय वन, ठीक है। तो हम लोग अब क्वेश्चंस पे आते हैं। वो कितना है ना, दस दस सेकंड में क्वेश्चन सॉल्व होता है, ठीक है ना। देख इधर <clears throat> क्या है क्वेश्चंस बताओ मेरे को कि the velocity of a particle at initial point, यानी यहाँ पे दिया हुआ है यू का मान कितना दिया हुआ है, two I plus three J, मतलब इधर की तरफ टू है और ऊपर की तरफ कितना है, थ्री है। हम क्या बोले थे कि जितना से यहाँ पे फेंकेगा अगर ज़मीन पे वापस आएगा तो वही रहेगा, तो यहाँ पे यू, तो यानी कि इधर की तरफ क्या हो गया you x, इधर क्या हो गया यू वाई, तो इधर you x कितना है टू है, तो इधर भी कितना होगा टू, और ऊपर की तरफ कितना था थ्री, तो यहाँ पे नीचे की तरफ भी कितना रहेगा थ्री रहेगा, तो वेलोसिटी एट बी कितना हो जाएगा, तो टू प्लस में ही है तो टू आई, और ये माइनस में तो माइनस ऑफ थ्री जे हो जाएगा कि नहीं। सिंपल सा है कि देखो कि जो वेलोसिटी यहाँ पे वही यहाँ पे, यानी मैग्नीट्यूड में कोई चेंज नहीं है, सिर्फ डायरेक्शन में चेंज हुआ है। तो यहाँ अगर इधर की तरफ है तो यहाँ पे इधर की तरफ है, तो एक्स वाला तो चेंज होगा नहीं बाबू, तो वाई वाला उल्टा हो जाएगा। तो अगर यहाँ वाई ऊपर की तरफ है तो यहाँ वाई नीचे की तरफ हो जाएगा, यानी जो जे का कंपोनेंट प्लस था यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा। आंसर कितना सेकंड, पाँच सेकंड लगा होगा, है ना। क्या है ना कि तुमको लग रहा होगा कि ये क्वेश्चन पाँच सेकंड का, नहीं, तुम जो क्वेश्चन बोलोगे सब क्वेश्चन पाँच से दस सेकंड, तीस सेकंड मैक्सिमम हर एक क्वेश्चन के लिए चैलेंज है, ठीक है ना। चलो देखो इसको, the horizontal range and maximum height of a projectile are equal. फिर से सुनो, horizontal range और मैक्सिमम हाइट क्या है, दोनों इक्वल है, तो प्रोजेक्शन का एंगल निकालना है। याद है तुमको हाइट, रेंज और प्रोजेक्शन एंगल में क्या बताए थे? Tan theta is equal to, याद है तुमको फोर एच अपॉन आर, याद होगा। और क्या है यहाँ पे एच किसके बराबर है, आर के बराबर है, तो लिख दे tan theta is equal to four R और अपॉन आर, कैंसिल, तो theta is equal to tan inverse four आ गया। यानी कि कितना प्रोजेक्शन एंगल है, तो tan इनवर्स फोर है। क्यों? क्योंकि ये फॉर्मूला होता है angle of inclination, maximum height और रेंज का इक्वेशन। तो जो भी मैं इक्वेशन बताया हूं, जो भी तीस मिनट में मैं इक्वेशन बताया हूं, है ना, वो पूरा प्रोजेक्टाइल का पूरा थ्योरी है, उससे ज्यादा नहीं आ सकता है, ठीक है। चलो एक क्वेश्चन और देखते हैं। तो पाँच पाँच सेकंड का तो क्वेश्चन है यार, इस क्वेश्चन को देखते हैं। क्या है कि a projectile is fired at angle of 45 degree, यानी कि सॉल्यूशन अगर हम करें तो थीटा की वैल्यू कितना है, 45 डिग्री, यानी कि 45 डिग्री फेंका गया है। क्या बोल रहा है कि विथ हॉरिजॉन्टल, कोई दिक्कत नहीं है। क्या बोल रहा है कि the angle of projection at its highest point, कहां पे? हाईएस्ट पॉइंट पे एंगल ऑफ प्रोजेक्शन कहां से? As seen from the point of projection. तो अगर इसको मैं ऐसे बना दूं तो हाईएस्ट पॉइंट कौन सा है? यही है ना हाईएस्ट पॉइंट। तो इसको हम देखेंगे पी को कहां से, यहां से, तो ऐसे देखेंगे, ये यही ना है। ये एंगल क्या बताए थे, फाई, याद करो थ्योरी को, फाई बताए थे। और ये क्या बोले थे, यहां से यहां तक ये एच होगा और ये कितना होगा, आर बाय टू। तो याद है तुमको tan phi is equal to क्या बताए थे, टू एच अपॉन आर, यही ना पढ़ाए थे tan phi. यानी कि अगर कोई पार्टिकल टॉप पे हो और अगर उसको हम यहां से देख रहे हैं तो यहां से जो एलिवेशन एंगल होगा वो फाई कितना होगा, tan phi two H बटे आर के बराबर होगा। अब एक चीज यहां पे हिंट दे दिया है, नीट या जेई का क्वेश्चन कभी तुमसे लंबा लंबा कैलकुलेशंस नहीं करवाता है, वो तुम्हारा दिमाग चेक करता है कि तुम कितना तेज सोचते हो। यहां पे क्या दिया है, थीटा की वैल्यू कितना है, 45 है, तो थीटा 45 पे रेंज क्या होता है, मैक्सिमम होता है, होता है कि नहीं होता है। और आर किसके बराबर होता है, तो रेंज का 4 गुना होता है। याद है तुम लोगों को, जब हमारा याद है अभी अभी बताए थे कि जब एंगल ऑफ प्रोजेक्शन 45 हो जाए तो रेंज मैक्सिमम हो जाएगा और हाइट जो है क्या हो जाएगा, यानी कि यहाँ 45 हो जाएगा तो रेंज जो है 4 गुना हो जाएगा किसके, मैक्सिमम हाइट के। तो यानी मैक्सिमम हाइट के 4, तो रेंज की जगह पर फोर एच लिख देंगे, तो लिख दो यहाँ पे, तो टू एच तो ऊपर में है और नीचे का हो जाएगा फोर एच, काट दो, कितना है वन बाई टू, तो tan phi is equal to one by two, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखेगा, phi is equal to Tan inverse one by two answer, ठीक है। ओके चलो देखो इधर, बहुत ही आसान आसान क्वेश्चंस है, कुछ भी दिमाग नहीं लगाना है। मैं बोला नहीं, प्रोजेक्टाइल का कोई भी क्वेश्चंस बस शुरू का थर्टी मिनट्स अच्छे से लिख लो और एक बार उसको रिवीजन कर लो, काफ़ी है, तीस सेकेंड मैक्सिमम मैं बोल रहा हूँ। क्या है, a projectile is projected with a velocity u, यानी कि एक प्रोजेक्टाइल को हम कितना से फेंकते हैं, यू से फेंकते हैं, कितना एंगल पे, थीटा से, and passes through a given point at height h, height पे एक पॉइंट है जहां से दो बार पास करता है, एक जगह टी वन समय पे, दूसरे जगह टी टू पे। तो देखो, तो मान लो कि ये हमारा है, अगर प्रोजेक्टाइल ऐसे फेंकें तो दो जगह पॉइंट, यानी कि एक यहाँ से अगर पास करेगा तो पक्का एक यहाँ से पास कर रहा होगा, क्योंकि ये हाइट अगर एच है तो ये भी एच है, तभी यानी मात्र एक एकलौता ऐसा पॉइंट है जिसको हाईएस्ट पॉइंट बोलते हैं, वहां से एक बार पास करता है, नहीं तो हर जगह कितना पास करेगा, दो बार पास करेगा। तो क्या ये तो पूरा सिमिलर है ना, तो क्या ये वाला हाइट यहाँ पे कितना समय लगा, टी वन लगा, और यहाँ से यहाँ तक जाने में कितना समय लगा, टी टू लगा। अच्छा, तो क्या अगर ये यहाँ से चला है तो ये भी तो यहाँ आके गिर जाएगा ना, तो ये दोनों केस सिमिलर और ये दोनों केस भी सिमिलर, तो ये डिस्टेंस ये डिस्टेंस भी सेम, तो यानी यहाँ से यहाँ तक भी कितना समय लगेगा, टी वन ही लगेगा। तो देखो जरा सा ध्यान से, यहाँ से यहाँ लगा टी वन और यहाँ से यहाँ लगा टी वन, तो क्या T one plus T two यानी कि इतना प्लस इतना ऐड कर दो, तो यहाँ से यहाँ तक प्लस यहाँ से हो जाएगा, तो टोटल नहीं हो जाएगा यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस, यानी कि T one plus T two किसके बराबर होना चाहिए, टाइम ऑफ फ्लाइट के बराबर नहीं हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, क्योंकि ये जो हाइट है और ये हाइट सेम है, जिस पॉइंट पे यहाँ से फेंका गया है एकदम सिमिलरली फैशन में यहाँ पे गिरेगा। तो अगर ये टी वन है यहाँ से यहाँ तक, तो ये भी पक्का यहाँ से यहाँ तक नीचे आने में टी वन ही लगेगा। तो चुपचाप इसको और इसको जोड़ दो, तो इतना प्लस इतना अगर जोड़ेंगे तो इतना ही आएगा, यानी हमेशा टाइम ऑफ फ्लाइट के बराबर होगा। एक मिनट कॉमन सेंस सोचने का था, आंसर आ जाता है, ठीक है। तो कभी भी अगर सेम हाइट से पास करे तो दोनों का टाइम का सम टाइम ऑफ फ्लाइट के बराबर ही होगा। एक मिनट में आंसर मार देना, ठीक है। चल यहाँ देख, इजी इजी तो है यार। A projectile is thrown in upward direction making angle 60 degree with horizontal, यानी कि एक प्रोजेक्टाइल को हम फेंके, ठीक है ना, कितना डिग्री से, 60 डिग्री से फेंके, ठीक है, कितना स्पीड से, तो 147 मीटर पर सेकेंड से। तो ऐसे आएगा, आएगा कि नहीं आएगा सर? बिल्कुल आएगा। क्या बोल रहा है, क्या बोल रहा है, जल्दी बताओ तो मेरे को। Then The time after which the inclination with horizontal becomes 45 degree. अभी अभी पढ़ाए थे कि अगर मान लो यहाँ से फेंके थीटा एंगल पे और यहाँ पे पहुंचा तो यहाँ पे इधर हो गया भी डैश, तो ये हमारा यू और ये हमारा क्या भी डैश वाई, और ये एंगल कितना अल्फा। तो याद करो अभी क्या पढ़ाए थे, टैन अल्फा, यानी कि inclination of projectile after time T. याद करो जस्ट अभी मैं पढ़ाया हूं, यानी यहां से यहां तक मान लो समय लगा कितना टी, तो टी समय के बाद तो ये डिस्टेंस कितना हो जाता है बताओ मेरे को। तो ये कितना लिखता था तू, तो U Y sine theta minus G T और अपॉन में यू एक्स है ना, यानी you sine theta और अपॉन ऐसा लिखते थे इसको मैं यू वाई और माइनस जी टी और बटा में you x लिखते थे कि नहीं लिखते थे, यही लिखते थे ना। तो कितना एंगल है 45 ना, तो ये तो 45 हो गया, तो tan 45 is equal to U Y के जगह पर यानी ये वाला वैल्यू और ये you x है, तो ये तो यू है, तो ये क्या जाएगा 147 कॉस सिक्स सॉरी साइन 60 और इधर 147 कॉस 60 यहाँ रख दो, तो 147 साइन 60 माइनस जी टी और बटे में 147 कॉस 60 और टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू कितनी होती है, 1 होती है ना, तो ये दोनों क्या हो गया इक्वल हो गया ना। अब इक्वल के लिए आप क्या कर लो, इसको सिर्फ सोल्व कर लो, आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सोल्व कर देता हूँ इसको, है ना, यानी कुछ नहीं करना यार, सिर्फ कंक्लूजन मिलना चाहिए। तो ये, ये 1 हो गया, तो इधर मल्टीप्लाई कर दो, तो 147 साइन कॉस है, तो कॉस 60 बराबर 147 साइन 60 और माइनस जी टी। टी निकालना है तो इसको इधर लाओ, इसको उधर लेके जाओ, तो इधर क्या जाएगा G T is equal to 147 sine 60 minus 147 cos 60 और अपॉन में इतना, तो टी के जगह पर 10 से भागा देना है, तो 147 इंटू कॉमन ले लो, 147 कॉमन ले लो, साइन 60 माइनस कॉस 60 और अपॉन में 10, तो 14.7 इंटू साइन 60 का value root three by two minus one by two, fourteen point seven into root three minus zero point seven three two और अपॉन टू, है ना। अब यार इसका जो है टी की वैल्यू यहाँ पे लिख लेना, कितना आएगा लगभग लगभग बताओ मेरे को, 1415 इसको मान लो और इसको 35, पंद्रह चौके साठ है ना, यानी कि साठ जीरो पॉइंट कितना आ रहा है बताओ तो मेरे को, ये लगभग लगभग चौदह को भागा कि हम मल्टीप्लाई करने वाले हैं कितना से, जीरो पॉइंट सिक्स के आसपास आ रहा है, सॉरी पंद्रह चौके साठ ना, तो सिक्स सेकेंड के आसपास आ रहा है, ठीक है। तो सिक्स सेकेंड आंसर हो जाएगा, कुछ भी नहीं करना था, यानी कि इसको हम सिर्फ मल्टीप्लाई कर देंगे आंसर आ जाएगा, है ना, आ रहा है ना भाई। इसको पंद्रह मान लीजिए, इसको जीरो पॉइंट फोर मान लीजिए, तो पंद्रह चौके साठ, अब भागा एक, आपको एक दशमलव वहाँ दे दो तो लगभग सिक्स सेकेंड आ रहा है आंसर। अब इसको देखते हैं, ठीक है, इसको भी देख लेते हैं। इजी है, मैं क्या बोल रहा हूँ कि एकदम से इजी है, आपको सिर्फ थोड़ा जो मैं थ्योरी पढ़ाया हूँ पहले उसी थ्योरी पे ध्यान देना। तीस मिनट का थ्योरी तुम्हारा रामबाण है, ये समझ लो बाबू, ठीक है। चलो उसको क्वेश्चंस को देखते हैं। ये फॉर्मूला किसी समय पे इंक्लिनेशन अगर अल्फा हो जाता है तो ये फॉर्मूला याद रखिएगा, है ना, बहुत काम आएगा। जो भी हम फॉर्मूला बताए हैं वो डायरेक्ट यूज होने वाला फॉर्मूला है, है ना, इसको आप लोग हल्के में मत लीजिए, ठीक है, कि भाई उसकी ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल उसकी ज़रूरत है और आपको उसको बना करके सीखना है, ठीक है। चलो उधर देखो क्वेश्चंस को, क्या है, A body is projected with every with a velocity v1 from point A, यानी एक प्रोजेक्टाइल को फेंका गया ए से, कितना स्पीड से, v1 से, तो ये कैसे जाएगा, ऐसे जाएगा। आगे क्या बोल रहा है, at the same time another body is projected vertically upward from B with velocity कितना, v2। लेकिन आगे क्या बोल रहा है, द पॉइंट बी जो है lies vertically below the highest point, यानी ये जो हाईएस्ट पॉइंट है इसके जस्ट नीचे बी लाई करता है, और यहां से फेंका तुम कितना स्पीड से, v2 से। तो देखो क्या होगा कि अगर दोनों यहाँ पे कोलाइड करेगा, ठीक है, यानी कि ए और बी से हम फेंके हैं तो दोनों अगर कोलाइड करेगा तो दोनों के लिए हाइट क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। तो भाई इसके लिए हाइट और इसके लिए हाइट दोनों के वैल्यू सेम कर दो, यानी पार्टिकल वन के लिए हाइट मान लो ले लो एच वन, और पार्टिकल टू के लिए कितना ले लो, मान लो एच टू ले लो। तो इसके लिए फॉर्मूला लगा दो, क्या लिखेगा तू, V one square sine square theta और अपॉन में टू जी लिखेगा, और इज इक्वल टू यहाँ इसके लिए क्या लिखेगा, तो we to square और अपॉन में क्या लिखेगा, two G. V two square by two G क्यों लिखे, क्योंकि ये जो है यहाँ पे नब्बे डिग्री पे है तो साइन थीटा ऐसे भी नब्बे वन हो जाएगा, या फिर ये कौन सा केस है, मोशन अंडर ग्रेविटी, यानी कि हम सीधे वर्टिकली अपवर्ड फेंक रहे हैं तो मैक्सिमम हाइट कितना होता है, तो V two square by two G होता है। और बस हो गया सॉल्यूशन। अब इसको क्या करना है, सिर्फ कैंसिल करना है और आंसर आ जाएगा। कैसे भाई, तो हमें निकालना है V two by V one, तो यानी इसको इधर लेके चले जाओ तो क्या हो जाएगा, V two upon V one का whole square is equal to <clears throat> साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा, ठीक है ना। तो we to और बाय we one बराबर कितना, साइन थीटा लिख सकता है, और साइन थर्टी है ना, तो साइन थर्टी भी यहाँ लिख देंगे, ठीक है। तो इसीलिए we to बटे we one बराबर वन बाई टू आ गया बाबू, है ना। वन बाई टू को हम लोग क्या लिख सकते हैं बच्चे, वन बाई टू को लिख सकते हैं V two upon V one is equal to zero point five. तो आप जीरो पॉइंट फाइव लिख सकते हो। यानी कहने का मतलब क्या कि we to और अपॉन we one की जो वैल्यू आ रही है वन बाई टू आ रही है, यानी कि we one जो होगा two into V two, V two होगा कि नहीं, यानी कि जो हम वर्टिकली अपवर्ड फेंक रहे हैं और जो यहाँ से फेंक रहे हैं, तो ये जो वेलोसिटी होना चाहिए इसका टू टाइम्स होना चाहिए, ऐसे भी, ठीक है। तब जाकर के दोनों सेम हाइट पे जाकर के कोलाइड कर जाएगा। तो इस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं था, बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट था, ठीक है। चलो हम लगते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलो देखो इसको, देखो बहुत ही आसान है, एक एक सेकंड में क्वेश्चंस बनेगा, ठीक है। क्या है बाबू, two bodies are projected from ground with equal speed 20 metre per second, यानी दो बॉडी को फेंका कहां से, ग्राउंड से, तो फेंक दो ग्राउंड से, एक को फेंक दिए दूसरे को फेंक दिए, 20 मीटर पर सेकेंड से और 20 मीटर पर सेकेंड से, ठीक है। अब क्या बोल रहा है कि सेम पोजीशन से फेंके, नहीं कि यहाँ से फेंके हैं, ए से फेंके हैं। अब plane have two equal range, दोनों का रेंज यानी कि ये ऐसे आके गिरेगा और ये ऐसे आके गिरेगा, दोनों का रेंज क्या है, सेम है। पढ़ रहे हो क्वेश्चंस को कि नहीं पढ़ रहे हो क्वेश्चंस को, आ रहा है कुछ दिमाग में? बोल रहा है कि बट डिफरेंट एंगल्स, तो एक अगर थीटा वन है तो दूसरा क्या हो जाएगा थीटा टू, और दोनों का एंगल कितना होना चाहिए, 90 होना चाहिए। क्यों? क्योंकि रेंज क्या दोनों का इक्वल है। वन एंगल दिया हुआ थर्टी, तो अगर थीटा वन को ले लें थर्टी, तो थीटा टू को कितना लेंगे, सिक्सटी लेंगे कि नहीं लेंगे। Then sum of their maximum heights, ओ इसका मैक्सिमम हाइट्स निकालना है, तो एक का हाइट एच वन और दूसरे का एच टू, जरूरत ही नहीं है, H one plus H two याद है, यू स्क्वायर बटे टू जी, यानी कि सिर्फ वेलोसिटी चाहिए और जी का मान चाहिए। वेलोसिटी कितना है, ट्वेंटी है, तो लिख ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी और अपन में टू इंटू टेन, काटो भैया twenty metre पर सॉरी ट्वेंटी मीटर आंसर, यानी दोनों का हाइट कितना आ गया बाबू, ट्वेंटी मीटर। कितना देर लगा, बीस सेकंड से पंद्रह से पंद्रह से बीस सेकंड, ठीक है। मतलब कि क्वेश्चंस पढ़ो, तीस मिनट का थ्योरी बहुत इंपॉर्टेंट है। यहां देख, a ball is thrown from a point at different angles with same speed, यानी कि एंगल डिफरेंट है, स्पीड सेम है और रेंज भी सेम है, और हाइट कितना एच वन एच टू, तो सीधे H one plus H two कितना हो जाएगा, U square upon two G. Direct formula है कि नहीं है, डायरेक्ट फॉर्मूला है। यहां देख, Maximum height attained by projectile is increased by, यानी हाइट कितना से चेंज कर दिया, पाँच परसेंट से। तो कीपिंग थीटा कांस्टेंट, यानी एंगल ऑफ प्रोजेक्शन क्या है, कांस्टेंट है। मैं बोला था कि यदि थीटा क्या हो, कांस्टेंट हो, तो रेंज जो होता है परसेंटेज चेंज परसेंटेज आज के बराबर होता है। तो यानी what is the range in increase, तो कितना जगह, तो हाइट कितना से इंक्रीज हुआ है, पाँच परसेंट से, तो यानी कि परसेंटेज रेंज कितना जाएगा, पाँच परसेंट, यानी कि रेंज भी कितना से इंक्रीज करेगा, पाँच से। अगर हाइट चेंज हुआ दस से तो रेंज भी दस से, अगर हाइट डिक्रीज हुआ दस से तो रेंज भी डिक्रीज होएगा दस परसेंट से, सेम परसेंटेज रहेगा। डायरेक्ट क्वेश्चंस आओ यहाँ पे देख, आ गया वेलोसिटी दिया हुआ आई प्लस जे के फॉर्म में, वेलोसिटी दिया हुआ है आई प्लस जे के फॉर्म में, बताए थे क्या है, a body is projected from the ground with velocity, कितना से फेंके हो, three I plus two J से, the maximum height and range of projectile, तो एच मैक्स का फॉर्मूला लिख, लेकिन थीटा वाला मत लिख, क्या लिख, हम बताए थे जो लिखना है, ठीक है। क्या लिखना है, यू वाई का होल स्क्वायर बटे में टू जी, और रेंज का फॉर्मूला लिख तो two into U X U Y और बटा में जी। अब यहाँ पे ये है you x और ये है यू वाई, है कि नहीं है, तो डायरेक्ट लिख, ये टू और ये टेन है ना, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ तो टेन इंटू टेन और अपॉन टू इंटू टेन कितना आया, पाँच मीटर। आ इसको लिख टू इंटू यू एक्स कितना है, थ्री है, इंटू यू वाई कितना है, टेन है, और अपॉन टेन, थ्री टू कितना आया, सिक्स मीटर। यानी हाइट कितना हो गया मैक्सिमम, पाँच, रेंज कितना हो गया, छः। इजी। कब कौन फॉर्मूला लगाना है ये आपको पता होना चाहिए। क्लियर है? यहां आ जाओ। A projectile is given initial velocity, कितना initial velocity, I plus two J, यानी कि यू एक्स की वैल्यू कितना है, आई यानी वन है, और यू वाई की वैल्यू कितना है, टू है, क्योंकि एक्स के डायरेक्शन में कुछ नहीं है, इसका मतलब वन है, और यहाँ पे जे के डायरेक्शन में टू है, नहीं टू है। तो क्या बोल रहा है, देन इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी, याद आया कुछ तुमको, कहां से याद आएगा, याद तो करना पड़ेगा ना, ठीक है ना। इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी निकालना है, कैसे निकालेगा इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। कैसे निकालेगा जी, एंगल नहीं दिया है क्वेश्चंस में क्या?
चलो कोई बात नहीं है, है ना, नहीं दिया तो यहीं से लिख लेंगे। क्या लिख लेंगे, इक्वेशन ट्रेजेक्टरी क्या बताए थे, देख क्या क्या दिया है वो समझ पहले बात को, यहां से देख यू एक्स और यू वाई है, तो जब भी हमें इक्वेशन ट्रेजेक्टरी लिखेंगे तो यू एक्स और यू वाई के फॉर्म में लिखेंगे, तो कैसे लिखेंगे बताओ मेरे को तुम। तो इक्वेशन ट्रेजेक्टरी क्या बताए थे, y is equal to x into tan theta, लिखे थे कि नहीं लिखे थे? अच्छा ठीक है सर, tan थीटा तो आप लिख दिए, और इंटू वन माइनस एक्स बटे आर, एक तो ये पढ़ाए थे, और दूसरा क्या पढ़ाए थे कि एक काम करो तुम यू एक्स और यू वाई के फॉर्म में तुम लिख लो, ठीक है ना, तो अच्छा रहेगा। क्या बताए थे, x tan theta into one minus x into g और बटा में टू इंटू यू एक्स और यू वाई, याद है ये वाला, ये भी पढ़ाए थे। और tan थीटा क्या होता है, तो वर्टिकल बटा हॉरिजॉन्टल, तो इसको क्या लिख सकते हैं तू, एक्स इंटू यू वाई बटा में यू एक्स. अच्छा ये समझ में नहीं आ रहा होगा तुमको, तो मैं समझाने के लिए तो डायग्राम बना ही सकता हूँ तुम्हारे लिए, ठीक है ना, ताकि तुम अच्छे से समझ में आ जाए तुमको। ये ये मैं मिटाता हूँ और यहाँ पे डायग्राम बनाता हूँ, ठीक है। तो देखो ध्यान से, यही प्रोजेक्टाइल है, यही फेंका गया है, यू बराबर कितना से, आई प्लस टू जे से, मतलब इधर की तरफ कितना है वन आई, और इधर की तरफ कितना है टू जे, यानी एक्स वाला वैल्यू कितना है वन है, और वाई वाला वैल्यू कितना है टू है, यही एंगल कितना है थीटा है। तो अगर मैं इसको ऐसे डायग्राम बना लूँ और अगर मैं इसको लिख दूँ क्या चीज़, tan theta is equal to vertical बटे हॉरिजॉन्टल, यानी कि टू अपॉन वन लिख सकते हो तुम, तो लिख दे यहाँ पे यू वाई बटे यू एक्स लिख सकते हैं, इसीलिए लिखे हैं into one minus x into g और बटे में टू यू एक्स और यू वाई. अब रखो वाई रख दो जी, एक्स रख दो tan थीटा की जगह पे two into one minus x into ten और अपॉन टू यू एक्स बताओ वन ना इंटू यू वाई कितना टू, तो टू यही हो गया है ना। तो क्या हो जाएगा जी, two x into one minus five x by two, ये हो गया वाई, है ना। तुम चाहो तो इसको मल्टीप्लाई करके लिख सकते हो, कर दो मल्टीप्लाई यहाँ पे, तो मल्टीप्लाई कर दो यहाँ पे, तो क्या हो जाएगा ये टू एक्स, तो y is equal to two x और फिर यहाँ से माइनस टू से टू कैंसिल, तो फाइव एक्स स्क्वायर, क्लियर है। तो कितना आ गया इधर से कर दो तो five x square plus two x, मैं सॉरी माइनस टू एक्स और प्लस वाई, यही हो गया इक्वेशंस किसका, ट्रेजेक्ट्री का, ठीक है। तो क्या करना है मुझे, मुझे ध्यान देना है बाबू कि हमें कौन सा फॉर्मूला लगाना चाहिए ताकि इजीली जो है सारे क्वेश्चंस बन जाएं। समझ में आ रहा है बात? चलिए तो आप लोग और देखते हैं क्वेश्चंस इसमें, ठीक है। चलो देखते हैं क्वेश्चंस को। क्या है कि a particle of mass m, यानी एक पार्टिकल इसका मास कितना है, m है, is projected with u at angle theta, यानी कि ये y है ये x होगा, और यहाँ से u angle पे थीटा से एक को हम फेंके तो ये ऐसे जाएगा, यही जाएगा। ये पॉइंट है A, क्या बोल रहा है, कैलकुलेट करना है, क्या चीज, मैग्नीट्यूड ऑफ, अच्छा एंगुलर मोमेंटम कैलकुलेट करना है। तो एंगुलर मोमेंटम क्या होता है, m इंटू आर यानी एम आर क्रॉस भी, या फिर M V I into perpendicular distance, R cross V को परपेंडिकुलर डिस्टेंस भी लिख सकते हैं आप, दोनों याद रखिएगा, ठीक है। यानी मोमेंटम को लीनियर मोमेंटम परपेंडिकुलर डिस्टेंस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो काम खत्म, एंगुलर मोमेंटम निकल जाएगा। तो वही बोल रहा है एंगुलर मोमेंटम कहाँ पे, of the projectile about the point, किस पॉइंट के about, about the point of projection, जहां से फेंका गया है, यानी यहां से फेंका गया है तो इसी के अबाउट निकालना है, यानी कि एंगुलर मोमेंटम निकालना है किसके अबाउट, ए के अबाउट। एंगुलर मोमेंटम का सिंबल एल, और जिस पॉइंट के अबाउट ए के अबाउट, लेकिन कहां पे, when the particle is at maximum height, कहां पे, जब पार्टिकल मैक्सिमम हाइट पे है। तो मैक्सिमम हाइट पे जब पार्टिकल है तो इसके पास सिर्फ और सिर्फ यही वाला वेलोसिटी होता है हॉरिजॉन्टल, यानी कि वर्टिकल कितना होता है जीरो, और you x किसके बराबर होगा, तो यहाँ देख लो तुम इधर की तरफ कितना, तो you cos theta, और इधर कितना you sine theta. तो यहाँ पे वेलोसिटी किसके बराबर हो जाएगा, you cos theta. क्यों, क्योंकि हॉरिजॉन्टल होता है, ये तो जीरो होता है मैक्सिमम में, और हाइट कित इस पॉइंट से, तो इसको आगे बढ़ा दो, बढ़ा दिए टन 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 टन, है ना, यहाँ से परपेंडिकुलर डाल देंगे, तो ये परपेंडिकुलर किसके बराबर है, यानी एच के बराबर है, है कि नहीं है। तो यानी कि एंगुलर मोमेंटम, यानी एक एल ए क्या है, angular momentum of V I about A, यानी कि मास कितना एम इंटू वेलोसिटी किस पॉइंट पे, जिस पॉइंट पे निकालना है, तो हमें यहाँ पे निकालना है, तो यहाँ का वेलोसिटी कितना, तो you cos theta, तो you cos theta और इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, यानी यहाँ से परपेंडिकुलर कहाँ, यहाँ, तो इसको इसे इधर बढ़ाए और यहाँ से परपेंडिकुलर डाल दिए, तो ये जो परपेंडिकुलर है ये वाला सेम है, तो यानी इंटू कितना एच मैक्स। तो लिख दो क्या है, M U cos theta into H max का value U square sine square theta और अपॉन में टू जी। तो कितना आया बाबू, M U into U square, U का क्यू, फिर साइन स्क्वायर थीटा और इंटू यहाँ पे कॉस थीटा है, और अपॉन में कितना है, टू जी है। यही हो गया एंगुलर मोमेंटम। किसका? कुछ नहीं है यार, कोई भी क्वेश्चंस बेसिक फंडा याद रखो, क्वेश्चन तुम्हारे हाथ में है। ये देख, आप projectile is projected at 10 metre per second at angle कितना, 60 डिग्री। 60 डिग्री से फेंका तो भाई फेंक दो 60 डिग्री से, फेंका ऐसे कितना पे, 60 डिग्री पे, तो कैसे जाएगा, ऐसे जाएगा। अब क्या बोल रहा है, 10 मीटर से फेंके हो, after some time velocity makes angle 30 degree with horizontal, यानी यहां से कुछ दूर के बाद ये जो वेलोसिटी है भी, ये हॉरिजॉन्टल से कितना एंगल बना रहा है, 30 डिग्री बना रहा है। तो स्पीड निकालना इसी जगह पे, तो कुछ नहीं करना था। यहां पे क्या करना है तुमको पता है ना कि कहीं भी चले जाएं हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी हमेशा क्या होता है, सेम होता है। तो यहाँ पे यानी कि you x क्या रहेगा, सेम रहेगा। तो यहाँ लिख दो इधर की तरफ टेन कॉस सिक्सटी और ऊपर की तरफ टेन साइन सिक्सटी, और यहाँ पे भी हो गया होगा तो इधर भी कॉस थर्टी और ऊपर भी साइन थर्टी। तो हमें क्या भी निकालना है ना, तो हॉरिजॉन्टल तो हमेशा सेम रहेगा, तो ये और ये दोनों क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। तो इसीलिए टेन कॉस सिक्सटी को इक्वल होना पड़ेगा भी कॉस थर्टी के, यानी कि ten into one by two का बराबर होना पड़ेगा भी into root three by two के। काटो तो भी की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, ten by root three metre per second. यानी कि जिस वक्त वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल से 30 डिग्री बना रहा होगा उस वक्त जो इसकी स्पीड होगी वो ten by root three metre per second के बराबर होगी। क्लियर है? अब आगे बढ़ते हैं। Two bodies are thrown at angle 45 degree and 60 degree. दो बॉडी है जिसको फेंके हो, कितना कितना पे, तो एक को फेंके हो 45 पे और दूसरे को फेंके हो 60 पे, ठीक है। सच दैट मैक्सिमम हाइट क्या है, सेम है ना, यानी एच वन किसके बराबर है, एच टू के। तो क्या बोल रहा है, रेशियो ऑफ वेलोसिटी, यानी अगर एक को you one से फेंके हैं तो दूसरे को you to से फेंकेंगे तभी तो रेशियो निकल पाएगा। तो निकाल दो इसका फॉर्मूला, तो you one और उसके बाद साइन स्क्वायर थीटा वन और बटे में टू जी बराबर you to sorry square भी और साइन स्क्वायर थीटा टू और बटा में टू जी, ये two G two G cancel. किसका रेशियो निकालना है, रेशियो ऑफ वेलोसिटी। अगर मैं you one बटे you to निकालता हूं तो you one का स्क्वायर बटे you to का स्क्वायर बराबर, यानी इसको इधर लेके आए हैं तो इसको भागा दे दो, तो साइन स्क्वायर थीटा टू बटे साइन स्क्वायर थीटा वन, यानी कि थीटा टू साठ है तो साइन स्क्वायर सिक्सटी बटे sine square thirty sorry forty five.
तो कितना रूट थ्री बाई टू होता है ना, तो three by four I into two by one, three by two ना, तो इसीलिए यू वन बटे यू टू बराबर root under three by two answer आ गया। यानी कि दोनों के वेलोसिटी का रेशियो क्या होता है, इक्वल होगा, सॉरी कितना होगा, under root three by two के बराबर होगा, ठीक है। तो हम जो है हमने अभी तक सब करवा दिए हैं क्वेश्चंस, है ना। हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल की अगर बात करूंगा तो जब ये कर लिया है तो हॉरिजॉन्टल में कोई दम है ही नहीं, है ना। हॉरिजॉन्टल ऐसा ही मतलब तुमसे बन जाएगा, देखेगा क्वेश्चन तुमसे बन जाएगा, है ना, कोई दिक्कत ही नहीं है, आराम से आप जो है बना सकते हो, ठीक है। बिल्कुल ही कोई टेंशन मत लेना। मैं एक आध क्वेश्चंस करवाता हूं। मान लो एक क्वेश्चंस है, क्या कि एक बिल्डिंग है, क्वेश्चंस है, एक बिल्डिंग है और यहाँ पे एक बॉल है, इसको हम फेंक रहे हैं दो बार, दो बॉल को, ठीक है ना। एक को फेंक रहे हैं पांच मीटर पर सेकंड से और एक को फेंक रहे हैं आठ मीटर पर सेकंड से, ठीक है। अब क्या बोल रहा है ये कि ये भी ऐसे यहां से आकर के ऐसे गिरेगा और ये भी ऐसे आकर के गिरेगा, दोनों गिरेगा या नहीं गिरेगा। तो मान लो बाबू कि अगर एक अगर जमीन से यहां से इधर गिरा और एक को गिरने में, समझ रहे बात को, तो कौन गिरेगा पहले, पांच मीटर वाला गिरेगा कि नहीं गिरेगा, समझ में आ रहा है बात, पांच मीटर वाला गिरेगा ना। तो अगर जमीन से दस मीटर पे गिरा है तो पूछ रहा है क्या कि इन दोनों के बीच का डिस्टेंस बताइए कितना होगा, दोनों के बीच का गैप। तो देख ये पहला का रेंज है और ये किसका रेंज है, दूसरे का रेंज है। तो रेंज क्या होता है, रेंज बताओ तो मेरे को क्या होता था, याद करो। तो मान लो यहां से यहां तक टाइम कितना लगा, टी, तो इसको भी कितना लगेगा, टी, दोनों साथ में गिरेगा, पढ़ा चुके हैं, गिर, छो-, हल्का फेंको भारी फेंको साथ में। तब देखो तो क्या होगा बताओ मेरे को तुम। तो यहां से अगर टी, यहां भी अगर टी है तो ये रेंज क्या लिखेगा तू, यू इंटू टी, तो यू वन इंटू टी है ना, और are to क्या हो जाएगा, यू टू इंटू टी। तो इसको निकालो, आर वन कितना है, टेन है ना, तो क्या लिखेगा यहाँ पे, इसीलिए आर वन की वैल्यू कितना है, टेन है, तो ten is equal to U one, U one हमें कितना है, पाँच है, तो पाँच और गुना टी, तो टी की वैल्यू कितने आ गई, टू सेकेंड, इसमें रख दो। Are to बराबर क्या हो जाएगा, you to कितना है, आठ है, तो आठ और गुना कितना, टू बराबर कितना, सोलह आ गया, यानी ये सोलह आ गया, और ये दस है तो ये कितना हो गया, छः मीटर हो गया। समझ में आई बात को? तो दोनों के बीच का गैप कितना हो जाएगा, सिक्स मीटर। मतलब मेरा कहने का ये कि कुछ भी दे, आसानी से तुम बना सकता है हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल का, ठीक है ना। हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल में कोई टेंशन होगा ही नहीं, लेकिन ध्यान रखें जो मैं शुरू का थर्टी सेकेंड थर्टी मिनट्स बताया हूं और सब पूरा थ्योरी, वो बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट थ्योरी है, ठीक है। मैं सबका क्वेश्चंस भी करवा दिया और सारे थ्योरी भी करवा दिए, इससे ज़्यादा प्रोजेक्टाइल में नहीं आएगा, समझ लो कि प्रोजेक्टाइल फिनिश्ड हो गया। तो हम लोग नेक्स्ट क्लास में क्या पढ़ने वाले हैं, रिलेटिव वेलोसिटी और बेसिक ऑफ सर्कुलर मोशन, दो चीजें नेक्स्ट क्लास में, क्या, रिलेटिव वेलोसिटी और सर्कुलर मोशन, ठीक है।